तो बेटे मौज आ गई, Antim Panghal ने Belgrade में मौज कर दी। और मेरा मन तो कह रहा था कि बोलूं कि मारी Antim Panghal vineshphogat से कम है कि मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि Belgrade सर्बिया में चल रहे वर्ल्ड रेसलिंग चैम्पियनशिप में जहां सारे खिलाड़ी एक के बाद एक हार रहे थे, बड़े-बड़े नाम थे, सारे हार के बाहर हो रहे थे, वहीं Antim Panghal ने एक उम्मीद बनाई रखी है। और आप जानना भी चाह रहे होंगे कि ऐसा क्या कर दिया, तो आपको सारी बात मैं बताऊंगा, लेकिन कुछ काम मेरे लिए भी कर दो। वो जो आपके स्क्रीन पे लाल बटन दिख रहा है ना सब्सक्राइब का, उसको दबा दो। और अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक बटन प्रेस कर दो। और अकेले बैठ के क्या देख रहे हो, अपने दोस्तों को शेयर भी कर दो वीडियो। तो इतना काम कर लो, फिर शुरू करते हैं वीडियो। शुरू करें।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल sports hunting में और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स टॉक्स विद दिवाकर।
तो दुनिया की दिक्कत झेलने के बाद और एशियन गेम्स में फाइनली जगह मिलने के बाद वर्ल्ड रेसलिंग चैम्पियनशिप में Antim Panghal ने पार्टिसिपेट करने पहुंची। कहाँ पे? सर्बिया Belgrade में। और वहाँ पे उन्होंने पहले ही मैच से इतिहास बनाना शुरू कर दिया। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि उन्होंने अपने पहले मैच में यूएसए के ओलिविया डोमिनिक को पहले राउंड में ज़ीरो दो से पिछड़ने के बावजूद सेकेंड राउंड में तीन दो से हरा के मैच जीत लिया। और आप सोच रहे हो ये कौन सी बड़ी बात है, हरा दिया होगा कोई नॉर्मल प्लेयर होगी। नहीं, मैं बता दे रहा हूँ आपको कि जो ओलिविया डोमिनिक है वो ऑलरेडी लास्ट एडिशन हुआ था वर्ल्ड रेसलिंग चैम्पियनशिप का, उसकी वो गोल्ड मेडलिस्ट थी। तो सोचिए काफ़ी अच्छा कंपटीशन को उन्होंने फेस किया और हरा दिया। उसके बाद वो पहुंचती हैं प्री क्वार्टर फाइनल में और वहाँ पे वो अगेन एक और प्लेयर मिलता है उनको, पोलैंड के प्लेयर हैं, उनका नाम था रोक्साना माटा, जो कि पोलैंड की थी। उनको उन्होंने बहुत आसानी से हराया, एक मिनट थर्टी एट सेकेंड में मैच ख़त्म किया और अपना रास्ता साफ किया क्वार्टर फाइनल के लिए। के बाद फिर बारी आती है क्वार्टर फाइनल की, जहां पे उनको कनाडा की एक प्लेयर मिलती है जो कि काफ़ी अच्छी प्लेयर थी और उनका नाम था नतालिया, और उनको भी Antim Panghal ने नौ छः की मार्जिन से हरा दिया। तो सेमीफाइनल का रास्ता साफ हो गया था Antim Panghal का, और Antim Panghal इसके साथ ही मेडल के बड़े क्लोज पहुंच गई थी। लेकिन सेमीफाइनल का मैच उनके लिए थोड़ा मुश्किल रहा और बड़ी बदकिस्मती वाला रहा, मैं इसलिए कहूँगा क्योंकि उनका सामना हुआ बेलारूस के खिलाड़ी से जिनका नाम था Vanesa Kaladzinskaya, और वो पहले राउंड में तो लीड कर रही थी, लेकिन सेकेंड राउंड में हमारी Antim Panghal ने उनको चार तीन से पिछाड़ दिया था। लेकिन सिर्फ एक सेकंड बाकी था मैच का कि जहां पे अचानक बेलारूस के खिलाड़ी ने उनसे दो पॉइंट छीन लिए और पाँच चार से वो मैच हमारी Antim Panghal हार जाती हैं। लेकिन मेरे हिसाब से कोई निराश होने वाली बात नहीं है क्योंकि वो सिल्वर और गोल्ड मेडल का मैच तो नहीं जीत सकती, लेकिन अभी भी उनके पास एक मौका है bronze medal जीतने का, जो कि होगा ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ September को रैपिड चार्ज के बाद। और दूसरा बात यह है कि अगर वो मेडल जीतती हैं तो सिर्फ मेडल ही नहीं, साथ में उनको टिकट मिल जाएगा पेरिस ओलंपिक्स में क्वालिफाई करने का। तो ये काफ़ी अच्छी बात मैं कहूँगा हमारे Antim Panghal के लिए। तो, तो आप लोग प्लीज़ उनको सपोर्ट करिएगा ट्वेंटी फर्स्ट September के मैच में। तो इसके साथ ही आज की वीडियो ख़त्म होती है। हम कामना करते हैं कि Antim Panghal मेडल जीते और हम एक और वीडियो लेकर आएंगे आप लोग के लिए। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।